हेलो दोस्तोर वेलकम बैक टुद निव वीडियो तो गाइज आज हम लोग केलने वाले डंजन एसकेट तो बेसिकली गाइज यहापर मेरे कोई इस प्रिजन में कैद कर ले और गाइज इसी प्रिजन में से मुझे बाहर निकल और गाइज यहापर सामनी की तरफ मुझे एक लिवर दिखाई दे रहे तो फट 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 गाइज यह लिवर में खिच लेता हूं और यहापर यह वाला डोर भी हमरे लिए ओपन हो चुक है और लिटरली आते ही यहापर मेरे सामनी एक बड़ा सा गड़ा आ चुक है जिसके अंदर गाइज बहुत ज्यादा लावा है त ल॥ाट वख कर देखतें कि यह लिवर मेहुत जांता है डेका यह लिए पहला चेकपंट न क्या करते हैं कि यह अंडर कंस्रक्षान हाम चल रहा है तो गाइज हमिगा भी ओंगाप सा भी इतर इतर हुआ तो सीधा जाकर में लावा में गरूँगा जोख भूप ज़ी को है तो इसे भी गैस मुझे बहुत द्यान से पार करना है और गाईड यह बहुत जदा fastly more है तो गैस मुझे संबल कर आगी जाना पड़ेगा और गाईज यापर मेरे को touch हो गया और गैस यापर मेरे को फिर एक बार करना पड़ेगा कोई बात नहीं गाईज यापर हम फिर एक बार करेंगे इस बार गाईज मेरे को गलती नहीं करनी जैसे ही ऊपर की साइड चला जाएगा तो मैं आगी की साइड निकल जाओंगा बिल्कुल इसी तरह गाईज इसे भी हमने बहुत इजीली पार कर दे और गाईज अभी ये सीडिया कहा पर जा रही है ये सीडिया तो किसी तो एक ट्रेजर बॉच्स में तो फटवर गाईज को एक ट्रेजर बॉक्स में आपर ओपन करता हो लेकिन ये वाला ट्रेजर बॉक्स यहाप्र इस बार ओपन करके देखते हो तो फटवन ये वाला डॉर यापर मैं ओपन करता हो और ये वाला डॉर तो यहापर ओपन हो चुक है और गाइश सामनी की तरफ एक रास्त कई पर तो जा रहे है, तो फटवर्ड गाइश यह आपर यह वाला चेक पॉइंट ले लेते हैं, और गाइश यहापर देखो कितने ज्यादा स्पाइक से, तो इन स्पाइक से मुझे बच कर रहे हैं, बिल्कुल गाइश यहापर मैरे द यहाँ पर नीचे की साइड जाना पड़ेगा तो फटवर गाइज आपर मैं पहली वाली जंप लागा देता हूँ जो कि गाइज बहुत जदा सक्सेस्फुल हो चुकी है आप लास्ट वाली बड़ी जंप लागा नहीं मुझे और राइड गाईज यह वाली जम भी बहुत इजीली लग गई मतलब गाईज हमने एक ही आटेम में इसे पार कर दिया और गाईज अभी तो सामनी की तरफ कई पर तो एक रास्ता जा रहे तो फटबड गाईज इस वाले रास्ते पर चलते और गाईज यह आपर में नीचे की साइड तो आ चुका हूँ तो गाईज यह वाला चेक्पाइंट में ले लिता हूँ और गाईज यह आपर एक टनल है तो कई पर तो जा रही ही है यह वाली टनल सामनी की तरफ तो मुझे कई पर रास्ता नहीं देखा ही दे रहा गाईज वाला चेक्पाइंट में ले ले लेता हूँ और गाईज यह आपर नीचे की साइड देखो कितना जादा लावा है तो गाईज इस लावा में तो मुझे बिल्कुल नहीं गिरना तो फटवर्ड याईज यापर प्रॉपर वाली जंप लगते और आगे की साइड निकल जाते अभी तो मैंने कोई आपर बहुत बड़ी सी जंप लगानी जो कि गाईज मैंने लगा लिए इसे तो हमने थोड़ी बहुत मुश्किलेगों के साथ पार कर दे और अभी तो गाईज यापर मैरे कोई इस राक्षस के मूझे अंदर जाना है तो फटवर्ड गाईज इसके मूझे अंदर चलते और गाईज यापर इसके मूझे तो अंदर में आ चको वाले है all right guys यहां पर ही बहुत ज्याद़ आ चुकि बेसिकलिया पर मरे को जम करकर आगे के साइड निकल जाने और guys यहां पर मैं थोड़े के लिए बच गया all right guys यहां पर मैं तो बहुत एजी लिया आगे बढ़ते जारो और all right guys यहाँ पर अभी तो बस एक last वाला पच्छा है तो guys यहाँ पर guys मैं गिर कर मर चुका हूँ all right guys यहाँ पर मैं जैसे जैसे तो आ गया और सामनी की दरब guys इस राक्षस के मुग के अंदर जाना है तो फटावड guys इस राक्षस के मुग के अंदर चलते और guys यहाँ पर मैं फटावड यह वाला चेक पॉइंट ले लेता तो guys नीचे के साइड देखो एक red कलर का लाव आई जो कि guys बहुत ज़ता डेंजर्स लग रहे है तो guys मुझे तो इसे बिलकुल इगनर मारने है और इसके उपर से चल कर जाने है तो whatever guys इसके उपर से जंप लगाते लगाते मुझे आगी की साइड निकल जाना है all right guys बिलकुल इसी तरह और guys अभी तो सामनी की तरफ मुझे यहाँ पर एक breeze दिकाई दे रहे है तो guys यह वाला breeze तो बिलकुल open है और इसे close करने के लिए मुझे सबसे पहले तो एक liver find करना पड़ेगा तो guys यह वाला लिवर कहाँ पर है और सामनी की तरफ guys यहाँ पर मुझे कुछ सीड़े दिकाई दे रहे है तो फटवर्ट guys यहाँ पर ऊपर की साइड जाते और guys यहाँ पर मुझे लिवर भी मिल चुक है और इसे के साथ guys यहाँ पर यह वाला breeze तो close हो चुक है तो फटवर्ट guys इस breeze के ऊपर से चलते वरना पता चला कि यह breeze फिर से open हो गया और guys इस red color के लावा में गिर गया में और guys यहाँ पर सामनी की तरफ एक checkpoint है और guys यह वाला checkpoint में ले लेता हूँ और guys यह वाली stairs का आपर जा रही है मतलब guys यह stairs खतम होने का नामी ले ले रही है और guys यहाँ पर मेरे को एक लंबी सी jump लागाने पड़ेगी ओकी guys मैंने easily लगा दिये और ऐसे ही jump लागते लागते मुझे आगी की side निकल जाने बिल्कुल रुक नहीं है और guys यहाँ पर फिर एक बार एक checkpoint है और guys यह वाले checkpoint में ले लेता हो और फटाफट इसके उपर से jump करते करते आगी की side निकल जाता हो और guys यहाँ पर मेरा हलका सा pair फिसल गया और यहाँ पर guys मैं मर चुका हूँ तो guys यहाँ इसे मुझे दूपारा से करना पड़ेगा लेकिन कोई बात नहीं guys यहाँ पर हम फिर एक बार करेंगे और guys यहाँ पर एक liver है तो guys यह वाला liver में खिच लेता हो और guys यहाँ पर एक lift आ चुके इस लावा को मैंने टच हो गया है तो guys देखो में यहाँ पर कैसे मर गया है तो guys बिलुकुल मुझे द्यान से आगी कि साइट जंप लगेती लगेती जाना है इसे तो मैंने बहुत इजिली पार कर दे और guys यहाँ पर देखो कितना खतरनाक dragon तो guys यह dragon तो बहुत ही ज़्यादा dangerous लगे और guys यह वाली सीड़े का पर जा रहे है तो whatever guys यह वाली सीड़े चरकर देखते हैं कि यह सीड़े हमें कापर लेकर जाती है और guys यहाँ पर यह वाली सीड़े तो मुझे कहीपर उपर लेकर आईए और guys अभी यहाँ पर मेरे को इस dragon के मुझे अंदर जाने और guys एक बार इसके दाथ देख लो कितने ज़्यादा खतरनाके तो वैस फटा फटी इसके मुझे अंदर चलते हैं और guys यहाँ पर अभी dragon का मुझ बंद हो चुका है तो फटावर guys यहाँ पर मैं आगी की साइड निकल लेता हूँ और guys यहाँ पर अभी तो मैंने को एक बहुत बड़ी और परफेक्टली जम्प लगानी है और guys यहाँ पर पहली जम्प यहाँ पर मेरी फेल हो चुकी है और सीथा जाकर में लावा में गिर चुका हूँ तो guys यहाँ पर फिर एक बार करते हैं इस बार तो guys मेरी लैंडिंग एकदम परफेक्ट हो चुकी और एक बार guys आप साइड में देखो इस dragon के पेट के अंदर पूरा का पूरा लावा है और यहाँ पर कितने जादा स्कुल है तो basically guys यहाँ पर इन स्कुल के उपर से जम्प लगाते लगाते मुझे आगी की साइड निकल जाने और राइड guys यहाँ पर तो हमने बहुत इजी ली कर दिया और guys यह वाला रास्ता कहा पर जा रहे अभी तो guys यहाँ पर मेरो को इस लेजर लाइट से बच कर आगी की साइड निकल जाने बिलुकुल guys इस स्कुएर के बीच बीच से मुझे जम्प लगानी है इसी तो guys हमने बहुत इजी ली पार कर दे और guys अभी मेरे को नीची की साइड जम्प लगानी all right guys यहाँ पर मेरे आ चुका हो और सामनी की तरफ guys यहाँ पर मेरो को बहुत लंबी सी सीडी दिखाई दे रहे तो whatever guys यह वाली सीडी चड़कर देखते हैं कि यह सीडी हमें कहाँ पर लेकर जा रहे मतलब guys यहाँ पर मेरे इस सीडी इतनी देर से चड़ रहे हो यह सीडी आपर खतम होने का नाम ही ले रहे है और guys फाइनली आपर सामनी की तरफ और एक लिफ्ट है तो फटपड गाइस इस लिफ्ट में बैठते और उपर की साइड जाते और गाइस यह लिफ्ट तो बहुत ही ज़्यादा फास्ट ली जा रहे है मतलब as comparative पिछले वाली लिफ्ट यह लिफ्ट तो बहुत ही ज़्यादा फास्ट जा रही है और गाइस यहापर यह वाली लिफ्ट तो हमें कभी पर तो उपर की साइड लेकर आईए और गाइस यहापर हमारे डेंजर ने इसकेप हो चुक है आई होप गाइस आपको यह वाली वीडियो अच्छी लगे हो तो चैनलन को सब्सक्राइब करना लाइक करना कमेंट करना साथी साथ मुझे इस्टेग्राम ट्विटर फेस्बूप पर फॉलो करना मैं मिलता हो गाइस आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए गाइस ग